Hello everyone, welcome back to the channel. तो हम 27 जनवरी को जो jee mains की shift 1 हुई है उसके मेमोरी बेस्ड क्वेश्चंस जो नेट पे अवेलेबल हैं पीडीएफ फॉर्म में, उनको अपन सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। तो फर्स्ट क्वेश्चन पर आ जाते हैं सबसे पहले। तो इसके अंदर कॉमन टर्म्स पूछे हैं दो एपी के अंदर। तो ये अपन ने रिवीजन वीडियो के अंदर भी देखा था, दो एपी के जब अपन कॉमन टर्म्स लेते हैं वो भी एपी में आते हैं और उनका जो कॉमन डिफरेंस होता है वो कॉमन डिफरेंस दोनों एपी जो अपन ने ली है उन दोनों एपीज का कॉमन डिफरेंस का एलसीएम होता है। जैसे अगर अपन ये फर्स्ट एपी देखें तो इसका कॉमन डिफरेंस 5 है, सेकंड वाले का कॉमन डिफरेंस 6 है। तो अपन जब कॉमन टर्म्स लेंगे तो 5 और 6 का एलसीएम अपने पास क्या आ जाएगा, 30। तो जैसे फर्स्ट कॉमन टर्म क्या आ रहा है अपने पास 9, तो फर्स्ट वाला जैसे 9 हो जाएगा, फिर 30 ऐड करेंगे तो क्या आ जाएगा 39, फिर से 30 ऐड कर देंगे 69, फिर से 30 ऐड कर देंगे 99, 129, ऐसे चलता जाएगा। पर हमें कैसे पता चलेगा कि हमें कहाँ तक टर्म्स लेने हैं? तो इसके लिए उन्होंने बोला है कि फर्स्ट एपी के 25 टर्म्स ही लेने हैं। तो अपन ट्वेंटी फिफ्थ टर्म निकाल के देख लेते हैं ये एपी कहाँ तक है। तो फॉर्मूला हमें पता है A plus twenty five minus one into common difference, तो ये आ जाएगा हमारे पास यहाँ पर 124। ठीक है, सेकंड वाले के अंदर अप टू 37 टर्म्स हैं, तो फर्स्ट टर्म 3 है, 3 plus thirty seven minus one into common difference, तो ये आ जाएगा 219। पर बेटा क्योंकि कॉमन टर्म्स लेने हैं तो पहली वाली सीरीज 124 तक है, दूसरी वाली भले ही 219 तक हो, लेकिन कॉमन टर्म्स तो 124 के आगे नहीं आएंगे ना, पहली वाली एपी खत्म हो जाएगी। तो आपको 99 के आगे वाले ये टर्म जो ब-, बड़े आ रहे हैं 124 से, ये नहीं लेने, तो आपके पास चार टर्म्स जो हैं वो कॉमन आ जाएंगे। ठीक है, सिंपल कंसेप्ट है। और किस चैप्टर से क्वेश्चन आया हमारे पास, एपी से आया है और क्लास 11th का है, सीक्वेंस एंड सीरीज। ठीक है, अच्छा सेकंड क्वेश्चन पर आते हैं। सेकंड क्वेश्चन भी सीक्वेंस एंड सीरीज का है। मेथड जो लगेगा वो एजीपी वाला लगेगा। तो भले ही सिलेबस के अंदर स्पेशल सीरीज और ये सब नहीं लिखा था, पर हमें वही, वही चैप्टर नहीं पढ़ने हैं। रीजनिंग जैसे हो गया, मैथमेटिकल रीजनिंग, जो चैप्टर हटा दिया है, थोड़ी-थोड़ी चीजें जो हटाते हैं या किसी ना किसी फॉर्म में आ ही जाती है, है ना, तो इस पर भरोसा नहीं करना। तो अब यहाँ पर अपन को सम निकालना है, तो अपन इस तरह के क्वेश्चन में क्या करते हैं, अपन जो आर होता है कॉमन रेशियो, जैसे यहाँ one by four, one by four square है ना, अगला टर्म जैसे होगा three plus three P by four cube, ये चलता जाएगा। तो अपन इसको क्या करते हैं बेटा, आर से मल्टीप्लाई कर लेते हैं, है ना, आर वन बाई फोर है यानी एट बाई फोर से मल्टी, यहाँ एट बाई फोर आ जाएगा, ये बन जाएगा थ्री बाई फोर, फिर ये क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा थ्री प्लस पी अपॉन में आ जाएगा फोर स्क्वायर, फिर यहाँ पे जाएंगे ये क्या बन जाएगा three plus two P upon four cube, चलता रहेगा ऐसे। दोनों को क्या करना है अपन को सब्ट्रैक्ट, तो 8 में से एट बाई फोर यानी 8 में से 2 हटा दिया तो क्या आएगा 6। अच्छा इधर 3 के नीचे तो कुछ भी नहीं है, इधर जब सब्ट्रैक्ट करेंगे तो ये थ्री कट जाएगा तो अपने पास बचेगा पी बाय फोर। इधर भी थ्री कट जाएगा, टू पी में से पी हटाओगे तो पी बाय फोर स्क्वायर, फिर आएगा पी बाय फोर क्यूब। तो ये इनफाइनाइट जीपी है, तो थ्री इधर भेज देते हैं, सिक्स माइनस थ्री थ्री होता है, फिर यहाँ पर अपनी जीपी होगी infinite, a upon one minus r. First term a है पी बाय फोर और कॉमन रेशियो अपने पास क्या आ जाएगा वन बाय फोर, तो one minus one by four है ना। इसको अब अपन सॉल्व कर सकते हैं, तो यहाँ से पी की वैल्यू हमारे पास नाइन आ जाएगी। तो अगेन वेरी सिंपल क्वेश्चन, फिर से इलेवेंथ क्लास का ही सवाल है और किस चैप्टर से आया है, फिर से सीक्वेंस एंड सीरीज। तो सीक्वेंस एंड सीरीज के दो क्वेश्चंस आ गए। जब रिवीजन सीरीज करी थी तब आपको बोली थी कुछ चीज़ें, जैसे क्वाड्रेटिक सीक्वेंस से एक एक सवाल, बाइनोमियल से एक सवाल, vector three D, matrix determinant, conic, तो उनके सवाल भी अपन को देखने को मिलेंगे। तो ये थर्ड वाला क्वेश्चन अपना किस चैप्टर से आया है, कोनिक सेक्शन, और कोनिक सेक्शन के अंदर भी एलिप्स के अंदर आया है। अब इसमें क्या बोला है कि लेंथ ऑफ कॉर्ड निकालो जिसका मिड पॉइंट है one comma two by five. तो अगर बेटा मिड पॉइंट दिया हुआ है तो कॉर्ड की इक्वेशन क्या होती है, chord with a given mid point T बराबर एस वन वन। तो पहले one comma two by five से टी निकाल लेते हैं, तो ये आ जाएगा एक्स इंटू एक्स वन यानी x into one upon twenty five, फिर वाई इंटू वाई वन जो कि यहाँ पर है टू बाई फाइव, नीचे सिक्सटीन है, और वन को एक तरफ भेज देंगे minus one. Right hand side के अंदर पॉइंट पुट कर देंगे एस वन वन के लिए, तो one by twenty one, two by five का whole square, two by five का होल स्क्वायर क्या हो जाएगा फोर बाई ट्वेंटी फाइव, और यहाँ भी आ जाएगा माइनस वन। तो ये वाला पार्ट क्या हो जाएगा अपना कैंसिल हो जाएगा इस तरह से। तो अब आप इसके आगे क्या कर सकते हैं, यहाँ पे जैसे एलसीएम ले सकते हैं। तो अब आप जैसे एलसीएम लेंगे तो आप देखेंगे आपके पास कॉर्ड की इक्वेशन आ जाएगी, जो यहाँ पर इन्होंने सिंप्लीफाई करके लिखी है, eight x plus five y बराबर टेन। अब लेंथ के लिए क्या तरीका होता है, एक तो होता है कि यार मान लो पॉइंट सिंपल है, तो पॉइंट सिंपल में क्या करते हैं अपन इस लाइन की इक्वेशन को इसके साथ सॉल्व कर देते हैं। जैसे अपनी एलिप्स थी x square by twenty five और प्लस में था वाई स्क्वायर बाई सिक्सटीन बराबर वन। तो मान लो दो पॉइंट है अपने पास, पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन, एक पॉइंट हो गया अपना x one comma y one और एक पॉइंट हो गया अपने पास अपना x two comma y two. तो x one y one x two y two जो भी है वो निकाल के अपन क्या कर सकते हैं, डिस्टेंस फॉर्मूला लगा सकते हैं। पर ज़रूरी नहीं है जैसे इस केस के अंदर कि अच्छे पॉइंट्स आए, तो उस केस में अपन क्या कर सकते हैं, वैसे तो फॉर्मूला होते हैं पर अपन इतने सारे फॉर्मूला तो याद नहीं कर सकते, तो अपन ये जो डिस्टेंस फॉर्मूला लिखते हैं अपन इसको फाइंड करने के लिए क्वाड्रेटिक इक्वेशन की हेल्प ले सकते हैं। तो अपन इसको जब इसके अंदर पुट करेंगे y की जगह तो क्वाड्रेटिक बनेगी, और क्वाड्रेटिक के अंदर बेटा हमें sum of roots, product of roots ये सब निकालना आता है। तो अगर x1 plus x two के स्क्वायर में से four x one x two हटा लेते हैं तो क्या बनता है x one minus x two का स्क्वायर।
तो अपन जैसे यहाँ y है तो y को अपन यहाँ पे क्या लिख देंगे, ten minus eight x upon five, और इसको अपन यहाँ पर पुट कर देंगे इधर, तो ये आ जाएगा जैसे x square by twenty five है ना, ये यहाँ पे देखो इन्होंने किया हुआ है ten minus eight x by five का स्क्वायर और ये ऐसा, तो ये क्वाड्रेटिक आ जाएगी। और इस क्वाड्रेटिक से अपन क्या कर सकते हैं, क्वाड्रेटिक बनाने के बाद sum of root, product of roots इस क्वाड्रेटिक से निकाल कर इसके अंदर पुट कर देंगे तो ये आ जाएगा। फिर अब y में क्या करें, क्या सर y में भी क्वाड्रेटिक बनानी पड़ेगी? नहीं, उसमें जरूरत नहीं। क्यों? जैसे x1 y1 इसको सेटिस्फाई कर रहा है तो eight x one plus five y one ten हो जाएगा। इसी तरह eight x two plus five y two ये भी क्या हो जाएगा टेन। तो अपन इनको सब्ट्रैक्ट कर लेते हैं बेटा, तो यहाँ से y one minus y two आ जाएगा हमारे पास माइनस का एट और इंटू के अंदर x one minus x two और अपॉन में आ जाएगा हमारे पास यहाँ पे फाइव। तो अगर आपने x one minus x two का स्क्वायर निकाल लिया है तो अब आप यहाँ पे क्या कर सकते हो, y one minus y two का स्क्वायर भी निकाल सकते हो, उसको यहाँ पुट करके डिस्टेंस फॉर्मूला से सॉल्व कर सकते हैं। तो one two direct straight forward थे, ये बस थोड़ा सा लेंदी है, बट अगर आपने कॉर्ड की लेंथ और क्वाड्रेटिक के यूज के क्वेश्चन किए हैं तो आप इसको जरूर अटेम्प्ट कर सकते हैं। फोर्थ वाला ट्वेल्थ क्लास का क्वेश्चन है, है ना, डिफरेंशिएशन पर बेस्ड है, तो इसको अपन मेथड ऑफ डिफरेंशिएशन का मान सकते हैं। अब इसके अंदर इन्होंने क्या किया, अगर यहाँ पर देखें तो एफ एक्स को लिखा हुआ है, एफ एक्स अपने पास किसके बराबर आ रहा है, एफ एक्स यहाँ पर दिया हुआ है एक्स क्यूब और प्लस के अंदर अपने पास यहाँ पर दे रखी है कुछ चीजें x square plus f dash one, f dash two और f dash, f double dash के टर्म्स में। तो अपन को ये सारी चीजें पता नहीं है, पर अपन इनको निकाल सकते हैं। तो जैसे यहाँ पर एफ एक्स है, ये एफ एक्स किसके बराबर आ रहा है, x cube plus x square into f dash one plus x into f double dash two और प्लस के अंदर एफ डबल डैश थ्री। तो अपन इसमें क्या करते हैं, इसको वापस वापस डिफ्रेंशिएट कर देंगे। जैसे इन्होंने पहले एफ डैश एक्स लिया तो एक्स क्यूब का हो गया थ्री एक्स स्क्वायर, इसका टू एक्स, इसका वन, ये खत्म हो गया, तो ये आ गया। वापस डिफ्रेंशिएट कर दिया तो थ्री एक्स स्क्वायर का डिफ्रेंशिएशन हो गया सिक्स एक्स, टू एक्स का हो जाएगा टू और ये कांस्टेंट चला जाएगा। वापस डिफ्रेंशिएट कर दो तो सिक्स एक्स का आ जाएगा सिक्स, तो एफ ट्रिपल डैश एक्स जो है वो कांस्टेंट आ रहा है हमारे पास सिक्स। तो हमें एफ ऑफ एक्स फंक्शन निकालना है और उसमें अगर f dash one, f double dash two, f double dash, f triple dash three की वैल्यू आ गई तो अपन पुट कर देंगे। एक बार एफ एक्स आ गया तो आप एफ डैश टेन निकाल सकते हो। तो अब एफ ट्रिपल डैश एक्स हमेशा सिक्स आ रहा है, तो इसका मतलब एफ ट्रिपल डैश थ्री जो होगा ये भी किसके बराबर हो जाएगा सिक्स। तो एफ ट्रिपल डैश थ्री हमें पता चल गया ये है सिक्स। अब रही बात एफ डैश वन और एफ डबल डैश टू की, तो वो यहाँ से अपन लीनियर इक्वेशन टू वेरिएबल बना देंगे। तो इसमें एफ डैश में क्या करो बेटा, आप एक्स को वन रख दो। अगर आप एक्स को वन रखोगे तो आपके पास क्या आएगा, एफ डैश ऑफ वन और इक्वल टू में आ जाएगा three plus two times f dash one और प्लस के अंदर आपके पास आ जाएगा, यहाँ डबल डैश होना चाहिए था, प्लस के अंदर आपके पास आ जाएगा एफ डबल डैश टू।
और एफ डबल डैश वाले एक्सप्रेशन में आप टू रख दो, तो एफ डबल डैश टू अगर आप निकालेंगे तो ये आ जाएगा सिक्स टू ज़ा twelve plus two f dash one. तो यहाँ से बेटा f dash one f double dash two में दो लीनियर इक्वेशन बनी है, सॉल्व करके f dash one f double dash one निकालो। एक बार उनको निकाल के जब तीनों को यहाँ रख दोगे तो आप एक्स बराबर टेन पे डिफरेंशिएशन की वैल्यू बता सकते हो। तो ये भी सिंपल क्वेश्चन है, हाँ थोड़ा सा लेंदी है बट इतना लेंदी अपन कर सकते हैं ना, फाइव मिनट के अंदर अंदर तो कर ही सकते हैं। फिफ्थ वाला बड़ा ही सिंपल क्वेश्चन है इंटीग्रेशन का, ट्वेल्थ क्लास का, और इसके अंदर डायरेक्टली अपन सिंपल अगर रैशनलाइजेशन करें इसका, किससे रैशनलाइज करेंगे इसको अपन, root of x plus three minus root of x plus one. तो अगर आप इसके अंदर रैशनलाइज करने जाएंगे तो रैशनलाइज करने के बाद ऊपर आ जाएगा root of x plus three minus में आ जाएगा root of x plus one, नीचे एक्स प्लस थ्री और एक्स प्लस वन का डिफरेंस आ जाएगा। तो अब अपन दोनों को अलग अलग इंटीग्रेट करके लिमिट लगा सकते हैं और फिर इसके बराबर कंपेयर करेंगे तो ए बी सी आ जाएगा। तो ये बहुत ही सिंपल क्वेश्चन था, है ना। मोस्टली फर्स्ट शिफ्ट के अंदर जनरली इजी चीज़ें देखने को मिलती है और इस बार भी ऐसा ही था। सिक्स्थ वाला क्वेश्चन कॉम्प्लेक्स नंबर का है, ये I think most of the coaching के शीट या डीपीपी के अंदर ये क्वेश्चन होता ही होता है। तो आप में से कई बच्चों ने क्वेश्चन देखा होगा और डायरेक्टली हो सकता है पढ़ के टिक भी कर दिया हो। तो ये अपन ने रिवीजन वीडियो जो देखी थी कॉम्प्लेक्स की, उसमें भी डिस्कस किया था कि अगर z माइनस ए का मॉड और z माइनस बी का मॉड बराबर होता है तो z जो है वो क्या हो जाता है बेटा, परपेंडिकुलर बाइसेक्टर हो जाता है a और b का, यानी a और b दोनों से डिस्टेंस बराबर हो जाती है। तो यहाँ z की डिस्टेंस आयोटा वन और यहाँ z प्लस आयोटा, मतलब ये डिस्टेंस माइनस आयोटा से, तो आयोटा माइनस आयोटा और वन तीनों से डिस्टेंस बराबर है। तो आयोटा होता है बेटा जीरो कॉमा वन, है ना, वन होता है वन कॉमा जीरो और माइनस आयोटा होता है जीरो कॉमा माइनस वन। अब तीन पॉइंट से डिस्टेंस बराबर कहाँ होती है स्ट्रेट लाइन में, याद करो आपने सरकम सेंटर पढ़ा था, जो तीनों के परपेंडिकुलर बाइसेक्टर्स का इंटरसेक्शन पॉइंट है, इसके तीनों वर्टेक्स से डिस्टेंस बराबर होती है और एक सर्कल यहाँ से पास हो सकता है, और सरकम सेंटर सिर्फ एक ही होता है। तो इन्होंने तो यही पूछा कितने जेड होंगे, तो वन आ जाएगा। इतनी भी मेहनत नहीं करवा रहे आपसे कि यार सरकम सेंटर निकाल दो। तो बड़ा ही सिंपल क्वेश्चन था कॉम्प्लेक्स नंबर का 11th क्लास का, बिना लिखे निकाला जा सकता था। और सिंपल क्वेश्चन की बात करते करते बाइनोमियल पर आ गए हैं, एक दो सवाल आते हैं आपको बोला था। तो बाइनोमियल के अंदर सिंपल आपसे पूछा है सम ऑफ कोफिशिएंट, दो एक्सप्रेशंस के अंदर पूछा। पहले बोल रहा है कि one minus three x plus ten x square की पावर एन, इसके अंदर आप क्या कर लो, सम ऑफ कोफिशिएंट निकाल लो। तो आप चुपचाप यहाँ पे एक्स को वन रख दो, जब भी वेरिएबल हट जाएगा तो अपने आप सारे कोफिशिएंट्स ऐड हो जाएंगे। तो अगर एक्स को वन रखेंगे तो ये आ जाएगा एट की पावर एन और ये है ए। दूसरा वाला है हमारे पास वन प्लस एक्स स्क्वायर की पावर एन, यहाँ पर भी एक्स को वन रख दो तो ये आ जाएगा टू की पावर एन। अब यार ये तो अपन ने नर्सरी में पढ़ा था ना कि टू का क्यूब किसके बराबर होता है, एट, तो ए बराबर क्या आ जाएगा अपने पास, बी क्यूब।
तो ये तो मतलब ओरली करने जैसे सवाल है, है ना। और 11th के काफ़ी सारे सवाल देखने को मिले अपन को, है ना। तो नेक्स्ट जो आ रहा है अपने पास वो स्टैटिस्टिक्स का सवाल है। ये थोड़ा सा लॉजिकल सवाल है, हालाँकि अगर आपने सीक्वेंस सीरीज के अंदर ए आई ए जे का समेशन देखा था, आई इंटू जे का समेशन देखा था, तो आप इसका भी निकाल सकते थे। अच्छा, यहाँ ये I not equal to J नहीं आना चाहिए। काफ़ी सारे, अ, पीडीएफ जो ऑनलाइन मिले थे मेमोरी बेस, उसमें आई ग्रेटर देन जे था, तो मैं इसको यही ले रहा हूँ। तो अब इसमें क्या है बेटा, वेरिएंस हमें निकालना आता है ना। स्टैंडर्ड डेविएशन वेरिएंस का स्क्वायर रूट होता है। वेरिएंस का क्या फॉर्मूला है, सारी ऑब्जर्वेशंस का स्क्वायर ऐड करते हैं, नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन से डिवाइड करते हैं, माइनस के अंदर मीन का स्क्वायर सब्ट्रैक्ट करते हैं। तो मीन कैसे निकालते हैं, सबका sum upon number of observation. तो यहाँ पर सिग्मा ए आई अपॉन एन, तो एन यहाँ पर हमें पता है, एन टेन दे रखा है क्वेश्चन के अंदर। अच्छा, सिग्मा ए आई भी दे रखा है, सब सबका सम फिफ्टी है, तो मीन तो पहले से ही पता है बेटा, फिफ्टी बाई टेन में क्या आ जाएगा, फाइव का स्क्वायर सब्ट्रैक्शन में, है ना। वेरिएंस निकाल के स्टैंडर्ड डेविएशन लेंगे, पर क्या नहीं पता आपको, ये नहीं पता कि सिग्मा ए आई स्क्वायर क्या होगा। अब इसके अंदर अपन क्या कर सकते हैं, अपन जितने भी यहाँ पर सारे ऑब्जर्वेशंस हैं इन सबका अपन क्या करेंगे, सम लेकर इनका स्क्वायर ऐड कर देंगे, A one, A two, A three से ए टेन का होल स्क्वायर। तो जब आप स्क्वायरिंग करेंगे तो क्या होगा, जैसे आपने ए प्लस बी का square, A plus B plus C का स्क्वायर देखा होगा, तो सबके स्क्वायर्स यहाँ पर इंडिविजुअली एडिशन में आ जाते हैं। ये वही क्वांटिटी जो हमें निकालनी है। और फिर हमारे पास यहाँ पर क्या आ जाता है, जैसे A into B, B into A, A into C, C into B, तो इसके अंदर सारे बन जाएंगे, A one into A two, A two into A one, A one into A three, A three into A one, मतलब आई ग्रेटर देन जे वाले भी बन जाएंगे, ए आई इंटू ए जे, है ना, जिसमें पहला वाला दूसरे वाले से बड़ा होगा, A one, A two, A two, A one दोनों। पर हमें सिर्फ आई ग्रेटर देन जे चाहिए, तो हम इसको टू टाइम्स लिख सकते हैं ऐसा, जैसे टू टाइम्स आपने ले लिया ए टू ए वन, आई बड़ा है जैसे, या आपने ले लिया ए थ्री ए टू, और ऐसे सो ऑन चलता जाएगा। तो ये वाली चीज हमें इलेवन हंड्रेड दे रखी है। ये वाली चीज कौन सी है, ये है समेशन ए आई ए जे, जहां आई सबस्क्रिप्ट जे से बड़ा है, ये इलेवन हंड्रेड है। और इनका सबका सम फिफ्टी है, तो फिफ्टी का स्क्वायर होता है ट्वेंटी फाइव हंड्रेड, इसमें से आप टू टाइम्स इलेवन हंड्रेड हटा देंगे तो सबके स्क्वायर का सम आ जाएगा थ्री हंड्रेड। अब फॉर्मूला में पुट कर दो बेटा, three hundred upon ten minus mean का स्क्वायर ये आ जाएगा फाइव के बराबर, वेरिएंस तो स्टैंडर्ड डेविएशन रूट फाइव। तो ये जरूर पहला लॉजिकल सवाल है जो यहाँ पर अपन को देखने को मिला है। नाइन्थ वाला अगेन वापस डायरेक्ट और सिंपल है। तो सबसे पहले तो पूछ रहा है इनवर्स बता देते हैं इसका, तो इनवर्स निकालना आता है हमें मैट्रिक्स का। तो सबसे पहले आप क्या करेंगे बेटा, इसका डिटर्मिनेंट निकालेंगे। अगर आप थर्ड रो के अलोंग डिटर्मिनेंट एक्सपेंड करेंगे तो cos square x plus sine square x ये वन आ जाएगा।
फिर हम यहाँ पर क्या करते हैं, ए इनवर्स कैसे लिखते हैं, हम लिखते हैं एडजॉइंट ऑफ ए और अपॉन में हमारे पास आता है डिटर्मिनेंट ऑफ ए। तो डिटर्मिनेंट ए तो वन है, एडजॉइंट ए क्या होता है, कोफैक्टर्स की मैट्रिक्स का ट्रांसपोज। तो पहले आप यहाँ से शुरू करेंगे, आप है ना इसका लिखेंगे तो ये आएगा कॉस एक्स, फिर आप माइनस साइन एक्स का कोफैक्टर लेंगे तो जब आप इसका माइनर निकालोगे तो साइन चेंज होगा, तो माइनस साइन एक्स। इस तरह से बेटा आप पूरी की पूरी एडजॉइंट वाली जो मैट्रिक्स आती है वो एडजॉइंट वाली मैट्रिक्स आप यहाँ पर बनाएंगे और यहाँ पर आप ये ऑब्जर्व करेंगे कि ये इसके जैसा ही है, बस साइन वाले का ये जो साइन एक्स वाले टर्म्स है इनका साइन चेंज हो गया है। तो ये कब चेंज हो सकता है, देखो कॉस को तो फर्क नहीं पड़ा लेकिन साइन को फर्क पड़ गया। क्यों? क्योंकि ये एफ ऑफ माइनस एक्स है। अगर अपन कॉस में माइनस एक्स रखते हैं तो कॉस एक्स तो कॉस माइनस एक्स होता है, लेकिन साइन में से माइनस बाहर आ जाता है, तो ये बिल्कुल करेक्ट है। दूसरा वाला भी इतना ही सिंपल है, उसमें बोल रहा है कि ये जो आपका एफ ऑफ एक्स है इसको आप एफ ऑफ वाई से मल्टीप्लाई कर दो। एफ ऑफ वाई मतलब एक्स की जगह वाई, तो जैसे ये बन गया cos x cos y minus sine x sine y, तो cos A cos B minus sine A sine B पढ़ा है आपने, तो ये बन जाएगा cos of A plus B. इसी तरह माइनस का साइन एक्स कॉस वाई, ये cos x into minus sine y और माइनस का sine x into cos y, minus बाहर आ जाएगा साइन ए प्लस बी। तो इस तरह से ये मैट्रिक्स बनाएंगे तो आप देखेंगे सेम मैट्रिक्स ही आई है ये वाली, बस एक्स की जगह एक्स प्लस वाई आ रहा है, यानी ये f of x plus y है। तो बड़े ही स्ट्रेट फॉरवर्ड और सिंपल थे क्लास ट्वेल्थ के मैट्रिक्स या डिटर्मिनेंट का चैप्टर का अपन इसको मान सकते हैं और बड़ा ही आसानी से अपन इसको सॉल्व कर सकते थे, ना लेंदी है ना टफ है। और ऐसा ही क्वेश्चन हमारे पास लिमिट्स के अंदर भी आया था, बस हाँ दो लिमिट सॉल्व करवा दी, पर बेटा दोनों ही बहुत ज़्यादा सिंपल थी, आप डायरेक्ट एल एच लगाकर भी निकाल सकते थे, है ना, लॉपिटल रूल लगाकर भी निकाल सकते थे, और रैशनलाइजेशन से तो खैर आ ही जाता। तो जैसे यहाँ पर ये जीरो बाई जीरो फॉर्म है तो आप या तो दो बार रैशनलाइज करोगे इसे या एल एच लगा सकते हो चेन रूल से। तो root of one plus root of one plus x की पावर फोर है, तो ये बन जाएगा one upon two root one plus one plus x की पावर फोर। अब इसका डिफ्रेंशिएशन अगर वापस करेंगे तो ये आ जाएगा one upon two root one plus x की पावर फोर और वन प्लस एक्स की पावर फोर का आता है फोर एक्स क्यूब, और नीचे भी आ जाएगा बेटा अपने पास यहाँ पर फोर एक्स क्यूब। तो फोर एक्स क्यूब वाला पार्ट हो जाएगा कैंसिल। अब आप यहाँ पे क्या कर सकते हैं, इसके केस के अंदर x बराबर जीरो रखेंगे तो यहाँ पर आ जाएगा आपके पास इधर रूट टू वाला पार्ट आ जाएगा, इधर आ जाएगा वन, तो ये बन जाएगा one by four root two जो कि ये है। इसी तरह b के अंदर आपके पास है ऊपर साइन स्क्वायर एक्स, नीचे भी रूट, तो आप यहाँ पर भी रैशनलाइज करके स्टैंडर्ड लिमिट बना सकते हैं, डायरेक्ट भी कर सकते थे, जीरो बाई जीरो फॉर्म में एल एच लगाओगे तो ऊपर आएगा two sine x cos x, नीचे रूट एक्स का करते हैं वैसे सॉल्व करेंगे तो माइनस का one by two root one plus cos x और कॉस एक्स का खुद का माइनस साइन एक्स। तो बेटा यहाँ पर क्या होगा, माइनस साइन एक्स कट जाएगा यहाँ पे, और अब आप जीरो रख सकते हैं, एक ये टू भी आप, ये टू ऊपर जाके मल्टीप्लाई हो जाएगा और फिर ये वन प्लस वन ऊपर आ जाएगा तो ये फोर रूट टू बन जाएगा। तो A one by four root two है और बी फोर रूट टू है। फिर आपसे इन्होंने ए बी क्यूब की वैल्यू पूछी है तो ए बी क्यूब की वैल्यू आप बड़े ही आसानी से कैलकुलेट कर सकते हैं। तो ये लिमिट्स का क्वेश्चन था, कई जगह क्लास 11th में बताते हैं, कहीं 12th में बताते हैं, है ना, मोस्टली 12th में बताया जाता है। तो बड़ा ही सिंपल क्वेश्चन था। इल-, 11th के अंदर शॉर्टेस्ट डिस्टेंस का कंसेप्ट यहाँ पे पूछ लिया गया है। रिवीजन सीरीज अपन ने पहले देखी थी, अभी इस वक्त अपन मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चंस की देख रहे थे। लास्ट टाइम अपन ने इससे पहले ऑसम रिवीजन सीरीज भी देखी थी। तो इसके अंदर आपको मैंने लिंक्स भी भेजे थे जो भी अपन फॉलो कर रहे थे, और इसके अंदर इस पे सेपरेट अपन ने वीडियो देखा था। तो मिनिमम डिस्टेंस अपन किस पे निकालते हैं, कॉमन नॉर्मल के अलोंग निकालते हैं। तो अपन यहाँ पे क्या करेंगे, ऐसा नॉर्मल लेंगे parabola y square equal to four x का, जो सर्कल का भी नॉर्मल है और यहाँ पर अपन उसको सर्कल का भी नॉर्मल, तो यहाँ पर पॉइंट कैसे लेते हैं, A T square comma two A T, A की वैल्यू वन है तो T square comma two T आ जाएगा और मस्त अपन लिख सकते हैं नॉर्मल फॉर्मूला तो याद आता ही है ना अपन को। तो y प्लस टी एक्स बराबर A T cube plus two A T, A one है। और सर्कल का नॉर्मल कब होगा बेटा, जब उसके सेंटर से जाएगा, यानी टू कॉमा एट, तो इसका सेंटर टू कॉमा एट है और रेडियस निकालेंगे तो टू आएगा। तो यहाँ पर अपन टू कॉमा एट रख देंगे। मतलब कितनी कद्दू इक्वेशन है, है ना, मतलब two T two T cut हो रहा है, टी बराबर टू आ रहा है, कुछ मेहनत भी नहीं करनी। तो ये पॉइंट आ जाएगा फोर कॉमा फोर। और, और पता है कितना आसान, आपसे कर्व के बीच की मिनिमम पूछी नहीं है, आपसे पूछा है सीधा सेंटर से ही मिनिमम डिस्टेंस निकालो। तो आप सीधा four comma four two comma eight के बीच में क्या लगा सकते हो, डिस्टेंस फॉर्मूला। अगर कर्व के बीच में पूछते तो फिर आपको ये रेडियस सब्ट्रैक्ट करना पड़ता, पर बड़ा ही आसान सवाल था। तो अगर ये आप पढ़ के गए थे तो कोनिक्स का मान सकते हैं, क्लास 11th के बच्चों को पता होगा, या 12th के अंदर भी अपन एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव्स में शॉर्टेस्ट डिस्टेंस पढ़ते हैं, उसका सवाल भी माना जा सकता है। 12th जो है अपना वो वेक्टर इक्वेशन स्केलर प्रोडक्ट का सवाल है, स्केलर ट्रिपल प्रोडक्ट का। तो मैंने वेक्टर में के वक्त भी आपको बोला था, क्लास में भी बोला था, चैनल पे भी बोला था कि, अ, विश्वास मत करो कि ये बोल रहे हैं, अ, सिलेबस के अंदर ट्रिपल प्रोडक्ट रिमूव हो गया, ये हो गया। अरे नहीं यार, पूरा चैप्टर जो हटा है उस पर विश्वास करो, एक दो माइनर माइनर टॉपिक के पीछे मत भागो। तो यहाँ पर वेक्टर ये स्केलर ट्रिपल प्रोडक्ट बन रहा है, तो यहाँ पर अगर ब्रैकेट खोलेंगे ना तो A dot C cross B क्या बनेगा बेटा, box of A C B, और माइनस में आएगा ए डॉट बी माइनस में ए डॉट सी। अब इतना आसान सवाल है ये वेक्टर्स का अपना क्लास 12th का, अगर आप इसे ध्यान से देखें कि ए डॉट सी तो दे ही रखा है क्वेश्चन में थ्री, ए डॉट बी आप यहाँ पर डॉट करके निकाल सकते हो, तो ये भी पता है। अच्छा सर ये कैसे निकालें, सी तो पता ही नहीं, सी क्रॉस बी, चिंता मत करो, A dot C cross B को और कैसे लिखते हैं अपन, अपन इसको ऐसे भी लिख सकते हैं A cross C dot B, याद आया? और ए क्रॉस बी तो दे रखा है ना यार, बी वेक्टर, बी वेक्टर का बी वेक्टर के साथ डॉट क्या हो जाएगा, मॉड बी square, B vector पता है तो मॉड बी स्क्वायर पता है, ए डॉट बी पता है, ए डॉट सी पता है। तो काफी ऐसे सवाल थे, मतलब अगर अपन देखें ना, अपन लार्जर स्केल पे बात करें, बोलते हैं Maths टफ है, लेंदी है, मॉडरेट टू डिफिकल्ट। एक तो मुझे ये मॉडरेट टू डिफिकल्ट समझ में ही नहीं आता भाई, क्या होता है मॉडरेट टू डिफिकल्ट, है ना। अगर आप ये 30 क्वेश्चंस देखेंगे, अपन अभी 29 सॉल्व करेंगे, तो आप ऐसा देख सकते हैं कि अगर आपने सब जो आपको पढ़ाया गया, अगर आप वो देख के भी गए और आप लेंदी टफ से दूर भी रहे हो, लॉजिकल सवाल से भी दूर रहे हो, तब भी आप इजीली 20 अटेम्प्ट कर सकते थे इस शिफ्ट के अंदर। अब आगे आने वाली शिफ्ट कैसी होगी वो तो जब आएगी तब पता चलेगा, बट इसके अंदर आप डेफिनेटली अच्छा कर सकते थे। अब ये क्वेश्चन जो है ये 10th क्लास के अंदर है, है ना। ये बोल रहा है एक लाइन है, कौन सी लाइन है, four x plus five y बराबर ट्वेंटी, और दो लाइन ओरिजिन से जा रही है जो इसको क्या कर रही है, ट्राइसेक्ट कर रही है, है ना। तो इनके बीच का एंगल का टेन थीटा बताओ, टेंजेंट ऑफ एंगल मतलब टेन थीटा। तो अब ये भी है ना मेमोरी बेस्ड है, जैसे कुछ पेपर मिले थे पीडीएफ, उसमें दोनों का अलग से स्लोप पूछा था, दोनों लाइंस का M one M two tan theta, लेकिन यहाँ पे दोनों के बीच में एंगल पूछ ले तो कोई बात नहीं, tan theta angle between lines निकालना आता है ना यार, M one minus M two upon one plus M one M two. पर सर एम वन एम टू कैसे निकालें? अरे टेंथ में पढ़ा था भाई, ये वाला पॉइंट निकालो, वाई जीरो करो, क्या आएगा five comma zero, x zero करो जीरो कॉमा फोर। ट्राइसेक्शन का क्या मीनिंग होता है, तीन बराबर पार्ट, यानी एक पॉइंट ऐसा होगा जो इसको वन इस टू टू में डिवाइड कर रहा है, एक ऐसा होगा जो टू इस टू वन में कर रहा है, और बाकी लाइन जीरो जीरो से जा रही। तो अब आप वन इस टू टू वाला पॉइंट कैसे निकालोगे, जब आप इस पे सेक्शन फॉर्मूला लगाओगे, one into five upon one plus two आ जाएगा, और एक two into four upon one plus two. अब इसका जीरो जीरो से स्लोप निकालेंगे तो एक स्लोप आ गया एट बाई फाइव। इसी तरह दूसरे वाले में टू इस टू वन लगाओगे तो एक आ जाएगा टेन बाई थ्री, एक आ जाएगा फोर बाई थ्री, जीरो जीरो से इसका स्लोप निकालोगे आप तो ये वाला स्लोप आ जाएगा फोर बाई टेन जो कि टू बाई फाइव है। तो ये टेन थीटा एम वन, ये एम टू, और अब आप इसके बीच का एंगल पूछे तो वो भी निकाल सकते हो। तो सिंपल स्लोप स्लोप वाले सेक्शन फॉर्मूला वाले सवाल है। सोचो ये भी 11th क्लास का था, स्ट्रेट लाइंस का, तो 11th का अच्छा वेटेज रहा है। ये देखो ये वापस बाइनोमियल का आ गया। हाँ ये थोड़ा सा जरूर मैं बोलूंगा कि ये थोड़ा सा लॉजिकल सवाल है, ये वाला जो हमारे पास आया है। अब इसके अंदर क्या करेंगे, सबसे पहले ये वाली प्रॉपर्टी अगर आपको नहीं आती तो मैं बता दूं, एनसीआर होता है हमारे पास एन बाय आर इंटू में N minus one C R minus one. तो इस पे लगाएंगे N C R plus one पे, तो लेफ्ट साइड पे बेटा N minus one C R है, राइट साइड पे हमारे पास के स्क्वायर माइनस एट है। N C R plus one को आप लिख दो N upon R plus one और इंटू के अंदर में आ जाएगा N minus one C R. तो आप ये देख सकते हैं कि ये वाला पार्ट जो है ये वाला पार्ट कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। तो के स्क्वायर माइनस एट जो आ रहा है ये आ रहा है R plus one by N.
अब यहाँ पर हमें एनसीआर में पता होता है आर ज़ीरो से एन के बीच में होता है, तो ये लॉजिकल पार्ट है इसका कि जैसे आर जो है n minus one C R में वो जीरो से एन माइनस वन होगा और N C R plus one में आर प्लस वन जीरो से एन होगा। तो अपर लिमिट तो दोनों की सेम आ रही बेटा, r less than equal to n minus one. तो जब अपन के स्क्वायर माइनस एट की मैक्सिमम वैल्यू निकालने जाएंगे तो यहाँ पर आपके पास n minus one plus one upon n, ये वन बन जाएगा। और लोअर लिमिट जाएंगे तो बोल रहा है जीरो या जीरो से बड़ा, और इधर पीछे बोल रहा है माइनस वन या माइनस वन से बड़ा। तो कॉमन लेंगे तो जीरो या जीरो से बड़ा आएगा, तो जीरो रखेंगे तो वन बाय एन आ जाएगा। तो इन्होंने इसका ध्यान नहीं दिया, इन्होंने इस पूरे को जीरो ले लिया, तो ये अब अपना ऐसा बन गया। तो अब इसके केस के अंदर वन बाय एन जो है वो जीरो से थोड़ा सा क्या है बड़ा, तो अपन ऐसा भी लिख सकते हैं कि ओपन जीरो से k square minus eight closed one के बीच में आ सकता है। अब आप यहाँ पर इसे सॉल्व करें तो जब सॉल्व करेंगे तो एक आएगा ओपन टू रूट टू से क्लोज थ्री और एक नेगेटिव वाला भी आएगा जो इन्होंने यहाँ पे भूल गए ये लोग सॉल्यूशन में लेना, बट अल्टीमेटली एक इनइक्वालिटी बन जाएगी। तो लॉजिकल सवाल था बट अगेन डिफिकल्ट नहीं था बिल्कुल भी, है ना। ये डिफरेंशियल इक्वेशन, तो डिफरेंशियल इक्वेशन के भी सवाल आते हैं हर वक्त, है ना। रिवीजन के टाइम आपको बोला था मैंने कि क्वाड्रेटिक सीक्वेंस, बाइनोमियल, कोनिक ये एक बार पहले देख लेना इलेवेंथ से, और ट्वेल्थ के लिए आपको मैंने बोला था conic, matrix determinant, vector three D, और कैलकुलस से बोला था फंक्शंस देख सकते हो, डेफिनेट इंटीग्रेशन, डिफरेंशियल और कंटिन्यूटी, डिफरेंशिएबिलिटी, एरिया, इन सब के लिए स्पेशल रिवीजन सीरीज भी बनाई थी। तो यहाँ पर अगर अपन आ जाए तो आप जैसे यहाँ पे देख सकते हो यार answer two x plus three y के फॉर्म में, इससे बड़ा हिंट आपको सिंगल चॉइस क्वेश्चन के अंदर दे ही नहीं सकते भाई। सिंपल वेरिएबल सेपरेशन हो जाएगा अगर आप two x plus three y को टी लोगे। तो अगर आपने यहाँ पर ये क्वेश्चन क्या है, अगर आपको दिख नहीं रहा तो मैं यहाँ पे वापस लिख देता हूँ। क्वेश्चन कुछ ऐसा है, two x plus three y minus two d x है, तो मैं डी एक्स एक बार पूरे को डिवाइड कर देता हूँ, तो इधर आ जाएगा four x plus six y minus seven d y by d x बराबर जीरो। तो अपन यहाँ क्या करेंगे बेटा, अपन two x plus three y को चुपचाप शांति से टी ले लेंगे। अब डिफ्रेंशिएट करते हैं तो two plus three into d y by d x, ये किसके बराबर आ जाएगा हमारे पास d t by d x. तो अब अपना काम हो गया यार, ये टी है तो ये क्या आ जाएगा टी माइनस टू, फिर four x plus six y जो होता है वो इसका डबल होता है तो ये आ जाएगा टू टी माइनस सेवन, और d y by d x को आप यहाँ से सब्सटीट्यूट करके क्या लिख सकते हो d t by d x minus two और अपॉन में आ जाएगा थ्री बराबर जीरो। अब यहाँ से जब अपन ये सारा सब्सटीट्यूशन कर लेंगे तो आप यहाँ से वेरिएबल सेपरेट करके d t by d x में एक्सप्रेशन बनाकर बाद में टी एक तरफ एक्स एक तरफ इंटीग्रेट कर सकते हैं।
तो सिंपल सा डिफरेंशियल इक्वेशन का क्वेश्चन था, अगर आपने सब्सटीट्यूशन किया, ऑप्शन से हिंट लिया तो आपको मिल जाएगा। Sixteen question class twelfth functions का सवाल है, और इसीलिए मैं आपको बार बार क्लास में कहता हूँ, चैनल पे भी कहता हूँ कि प्लीज़ पीवाई क्यूज अच्छे से करो, और ना सिर्फ मेंस के, अगर मेंस करने के बाद टाइम मिलता है तो एडवांस के भी अच्छे से करो। अब ये मेंस वाला है, इसके अंदर अगर अब आप यहाँ पर देखोगे तो ये highest prime factor of n ये एक बार पहले भी आ चुका है। तो एफ ऑफ एन अब ये क्या कह रहा है, बोल रहा है कि मान लो इनपुट कोई नंबर है एन, अब एन नंबर क्या है, एन सारे नेचुरल नंबर एक्सेप्ट वन, तो आउटपुट जो होगा वो उसका सबसे बड़ा प्राइम फैक्टर होगा। मतलब मान लो फंक्शन में टू डाला आपने तो इसका सबसे बड़ा प्राइम फैक्टर टू ही है। मान लो इसके अंदर आपने थ्री डाला तो इसका सबसे बड़ा प्राइम फैक्टर थ्री होगा। फोर डाला तो फोर क्या होता है, टू का स्क्वायर, तो इसमें तो सिर्फ एक ही प्राइम नंबर है टू, तो इसका सबसे बड़ा प्राइम फैक्टर है टू। फाइव डालोगे तो वापस फाइव आ जाएगा, है ना। सिक्स डालोगे, सिक्स होता है टू इंटू थ्री, तो इसका सबसे बड़ा प्राइम फैक्टर थ्री। तो आप यहाँ देख सकते हो ना यार, वन वन नहीं है, दो जगह सेम आउटपुट आ रहा है तो मैनी वन है। अच्छा ऑन टू इंटू कैसे बताओगे, देखो आउटपुट के अंदर क्या आ रहा है, हाईएस्ट प्राइम फैक्टर, बात समझ रहे हो मेरी। तो जो आपका आउटपुट आएगा रेंज के अंदर, उसके अंदर सिर्फ प्राइम नंबर्स ही होंगे, लेकिन कोडोमेन में तो सारे नेचुरल नंबर है, तो जो कॉम्पोजिट नंबर्स है वो तो छूट जाएंगे पीछे। तो इसका मतलब ये ऑन टू नहीं होगा, ये क्या हो जाएगा आपका इनटू, तो मैनी वन इनटू। तो बड़ा ही सिंपल सवाल था, है ना, बिल्कुल लेंदी नहीं था, दो लाइन लिखती आंसर आ गया। सेवनटीन्थ रैंडम वेरिएबल प्रोबेबिलिटी का सवाल है। तो अभी किसी दिन, अभी थोड़े दिन पहले अपन ने आस्क मी एनीथिंग सेशन रखा था, उसमें मेन से रिलेटेड सवाल थे, तो किसी ने प्रोबेबिलिटी में पूछा था क्या करें, तो दो ही चीजें बताई थी बेटा आपको, कौन सी, बेस थ्योरम बताई थी और दूसरा वाला आपको क्या बताया था, रैंडम वेरिएबल। ये रैंडम वेरिएबल का सवाल है और अभी अगली शिफ्ट का एनालिसिस अपन थोड़ी देर बाद वापस एक और वीडियो डालूंगा, उसमें आपको बेस थ्योरम का सवाल मिल जाएगा। तो आ, अच्छी चीजें कर रहे हैं यार शेयर चैनल पे, तो सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज कर लो, और ऐसे ही और भी वीडियोस आने वाले हैं एडवांस तक। तो यहाँ पर क्या दे रखा है, सक्सेस उसको बोल रहे हैं कि probability of getting a six on xth roll, उसको पी ऑफ एक्स बोल रहे हैं। तो सिक्स आने की प्रोबेबिलिटी आपको पता है, सिक्स आने की प्रोबेबिलिटी क्या होती है हमारे पास, वन बाई सिक्स। तो सिक्स नहीं आएगा, इसकी प्रोबेबिलिटी क्या हो जाएगी हमारे पास, फाइव बाई सिक्स। अब ए का क्या मतलब है, ए बोल रहा है कि थर्ड थ्रो पे पहली बार सिक्स आएगा, तो थर्ड थ्रो पे अगर फर्स्ट टाइम सिक्स आ रहा है तो इसका मतलब फर्स्ट थ्रो पे सिक्स नहीं आ रहा, सेकंड थ्रो पे सिक्स नहीं आ रहा, थर्ड थ्रो पे सिक्स आ रहा है, मतलब five by six into five by six into one by six. तो ये वैल्यू हो गई हमारे पास ए की। अच्छा बी क्या बोल रहा है, बी बोल रहा है कि जो सिक्स है वो थ्री या थ्री के आगे कभी भी आए तो चलेगा, मतलब थ्री पे भी पहली बार सिक्स आए तो भी चलेगा, फोर पे भी चलेगा, फाइव पे भी, लेकिन उससे पहले नहीं आना चाहिए। मतलब वन पे सिक्स नहीं आ रहा, टू पे सिक्स नहीं आ रहा, और थर्ड और उसके आगे अब आए चाहे नहीं आए, कभी भी आए, अब हमें कोई फर्क नहीं पड़ता। तो अब आगे का हमें कुछ भी देखने की जरूरत नहीं है, आगे हो नहीं हो इसकी प्रोबेबिलिटी वन है। यहाँ पे फर्स्ट और सेकंड पे नहीं आना चाहिए, तो five by six into five by six, तो ये हो जाएगा आपके फाइव बाई सिक्स का होल स्क्वायर। सी वाले के अंदर इसी को कंडीशनल प्रोबेबिलिटी के फॉर्म में लिख दिया कि गिवन that <clears throat> नंबर ऑफ ट्रायल थ्री से ज्यादा लग रहे हैं, तो डिनोमिनेटर में P of x greater than three है, ऊपर इंटरसेक्शन आ जाता है, मतलब थ्री से भी बड़ा and greater than equal to six, तो कॉमन लेंगे बेटा थ्री से बड़ा और ग्रेटर देन इक्वल टू सिक्स का, तो ग्रेटर देन इक्वल टू सिक्स आ जाएगा, मतलब न्यूमरेटर में है ग्रेटर देन इक्वल टू सिक्स, ठीक है, और डिनोमिनेटर में ग्रेटर देन थ्री मतलब फोर फाइव सिक्स यानी ग्रेटर देन इक्वल टू फोर। तो मतलब ऊपर बोल रहा है सिक्स या सिक्स से आगे जो भी आए, सिक्स कभी भी आए, तो मतलब वन से फाइव के अंदर जो है, वन से फाइव के अंदर क्या आना चाहिए, सिक्स नहीं आना चाहिए, तो उसका मतलब फाइव बाई सिक्स की पावर फाइव, आगे कुछ भी चलेगा, नीचे वन से थ्री में सिक्स नहीं आना चाहिए, फोर्थ फिफ्थ सिक्स किसी भी ट्रायल पे आ सकता है, यानी फाइव बाई सिक्स की पावर थ्री कट कर देंगे तो इसकी वैल्यू भी आ जाएगी फाइव बाई सिक्स का स्क्वायर, तो बी और सी दोनों फाइव बाई सिक्स का स्क्वायर। तो ये थोड़ा सा लॉजिकल क्वेश्चन था, है ना, ट्वेल्थ क्लास के अंदर जो प्रोबेबिलिटी पढ़ते हैं उसमें कवर हो रहा था, तो इसको अपन अच्छे क्वेश्चन में गिन सकते हैं, लॉजिकल बाइनोमियल और स्टैटिस्टिक्स वाले पीछे जो दो सवाल गए थे उनकी तरफ। तो तीन ऐसे सवाल मिले हैं जिसमें मैं आपको बेनिफिट ऑफ डाउट दे सकता हूँ अगर गड़बड़ हुई है तो। एटीन क्वेश्चन एकदम लड्डू सवाल है, है ना, वैसे तो ट्वेल्थ में वेक्टर्स में आता है डॉट प्रोडक्ट में, बट इतना डॉट प्रोडक्ट तो आप इलेवेंथ में भी पढ़ लेते हो यार। ये बोल रहा है ए वेक्टर है alpha i minus four j minus k और बी वेक्टर है alpha i plus alpha j plus four k। अब ये एक्यूट है, तो अब एक्यूट है तो डॉट प्रोडक्ट कैसा होगा अपना, पॉजिटिव, तो अपन ए डॉट बी लेंगे तो ये आएगा alpha square minus four alpha minus four, ये पॉजिटिव। तो अब शांति से इसके रूट्स प्लॉट कर लो, तो अगर आप रूट निकालोगे तो एक आएगा two minus two root two, एक आएगा two plus two root two, open होंगे, इनइक्वालिटी सॉल्व करनी आती है हमें, प्लस माइनस प्लस, और इसके राइट में और इसके लेफ्ट में। अब बोल रहा है स्मॉलेस्ट पॉजिटिव इंटीजर, तो इधर तो सारे नेगेटिव है, two plus two root two बेटा फोर पॉइंट एट टू एट के आसपास आएगा, इससे बड़ा पॉजिटिव इंटीजर जो होता है सबसे छोटा वो होता है फाइव, तो फाइव आंसर हो जाएगा। तो बड़ा ही आसान सवाल था, है ना। नाइनटीन्थ वाले के अंदर रिलेशंस के अपन ने अभी जस्ट थोड़े दिन पहले मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चन की सीरीज करी, और मजे की बात है उसके अंदर सेम क्वेश्चन था, बस उसके अंदर यहाँ पे इक्वल टू था। तो ये बोल रहा है A intersection B not equal to five, A intersection B not equal to five का मतलब है ए इंटरसेक्शन बी एम्प्टी नहीं होना चाहिए, ए और बी के अंदर कुछ ना कुछ कॉमन आना ही चाहिए। और कंफ्यूज करने के लिए इतना सारा लिखा हुआ है कि सेट एस में वन से टेन है, एम जो है वो पावर सेट ऑफ एस है, पावर सेट ऑफ एस में सारे सबसेट आ जाते हैं, तो ए और बी जो है वो एस के कोई ना कोई सबसेट है। तो अब रिफ्लेक्सिव होगा या नहीं, क्या ए और ए में हमेशा कुछ ना कुछ कॉमन आएगा? तो अब पहली मिस्टेक, अब ये भी लॉजिकल साइड में मैं काउंट कर रहा हूँ क्योंकि मिस्टेक क्या होती है, बच्चा सोचता है यार दो सेम सेट है तो कॉमन तो आएगा ही, तो रिफ्लेक्सिव तो होगा, और ये सोचते ही आंसर गलत हो जाता है। क्यों? एक ही एक ही इसका एक्सेप्शन है, वो ये है कि अगर अपन दोनों ए फाइव ले लें, एम्प्टी ले लें, नॉन एम्प्टी तो बोला नहीं है अपन, कुछ भी ले सकते हैं, तो दोनों ही अगर ए और ए में अपन कॉमन ले रहे हैं और एम्प्टी है ए, तो कुछ भी कॉमन नहीं आएगा, तो ये बोलना गलत हो जाएगा। फाइव और फाइव का इंटरसेक्शन फाइव होता है, तो ये रिफ्लेक्सिव नहीं है, बस एक ही काउंटर एग्जांपल था। सिमेट्रिक हो जाएगा, ए बी में कुछ कॉमन नहीं है तो जाहिर सी बात है बेटा बी ए में भी नहीं होगा। ट्रांजिटिव क्यों नहीं होगा? मान लो ए और बी के अंदर कुछ कॉमन आ रहा है, है ना? बी और सी के अंदर भी कुछ कॉमन आ रहा है तो ज़रूरी है क्या ए और सी के अंदर भी कॉमन है? मान लो ए है वन टू, बी है आपका टू थ्री और सी है आपका थ्री फोर, तो ए और बी में टू कॉमन आ रहा है, बी और सी में थ्री कॉमन आ रहा है, लेकिन ए और सी एम्प्टी है, तो इसलिए सिर्फ सिमेट्रिक है। और इन्होंने जान पूछ के रिफ्लेक्सिव एंड सिमेट्रिक का ऑप्शन दिया था ताकि आप ये एम्प्टी सेट हो सकते हैं, ये पॉसिबिलिटी छोड़ के टिक करके आ जाए और माइनस वन हो। तो चार <clears throat> मतलब ठीक ठाक लॉजिकल सवाल हमें मिले, और लॉजिकल सवाल आने के बाद बेटा फिर अल्टीमेटली आसान सवाल आ ही जाता है। तो सर्कल्स क्लास इलेवन जो देख रहे होंगे इलेवेंथ के बच्चे सोच रहे होंगे यार सर ये क्या सवाल आ गया, तीन पॉइंट दे रखे हैं, सर्कल लिखना आता है और चौथा पॉइंट भी कॉन्साइक्लिक है, मतलब सेम सर्कल पे है, तो उसको उसमें पुट कर देंगे। और मजे की बात पता है क्या है, बिल्कुल मेहनत नहीं करा रहे, जो तीन पॉइंट दे रखे हैं वो तीनों पॉइंट मिलकर आपके पास इस केस के अंदर एक सिंपल सा राइट एंगल ट्रायंगल बना रहे हैं, और राइट एंगल ट्रायंगल में डायमेट्रिक फॉर्म लगा सकते हैं, x minus x one into x minus x two y minus y one into y minus y two बराबर जीरो। अब इसके अंदर आराम से टू के कॉमा थ्री के पुट कर दो, एक्स की जगह टू के, वाई की जगह थ्री के, वैल्यू आ जाएगी। तो बड़ा ही बेसिक सा सिंपल सा सवाल और इलेवेंथ के मतलब काफी सारे क्वेश्चन देखने को मिले इस शिफ्ट के अंदर, है ना। तो यहाँ पर कई सारे पेपर्स के अंदर इक्वल टू है, अब ये ग्रेटर देन इक्वल टू है या इक्वल टू है, अब ये तो एक्चुअल पेपर में ही पता चलेगा। बेसिक आइडिया मैं आपको दे सकता हूँ, ये फर्स्ट प्रिंसिपल जो डिफरेंशिएबिलिटी होती है ट्वेल्थ के अंदर उसका क्वेश्चन है, तो डिफरेंशिएबिलिटी है और क्लास ट्वेल्थ का है। अगर प्रैक्टिस करिए तो ये देखते ही हो जाता बेटा आपसे। तो ये f x minus f y equal to मान लो l n x minus l n y plus x minus y ऐसा है। तो अपन यहाँ पे क्या कर सकते हैं, अपन x को x प्लस एच रख देते हैं और y को रख देते हैं x, और बाद में अपन क्या करेंगे, h को जीरो ले लेंगे। तो ये क्या बन जाएगा अपने पास, ये बन जाएगा f of x plus h minus f x, है ना, और राइट साइड में आ जाएगा l n of x plus h minus l n x, और इन सब के साथ आ जाएगा अपने पास x plus h upon, sorry x plus h minus x, और पूरे को अब अपन क्या करते हैं <coughs> डिवाइड कर देते हैं h से। तो अब ये यहाँ पर क्या हो जाएगा, ये फर्स्ट प्रिंसिपल से हो गया एफ डैश एक्स, है ना, ये फर्स्ट प्रिंसिपल से हो गया एल एन एक्स का डेरिवेटिव, और इधर x कट जाएगा, h बाई एच आ जाएगा वन, तो ये एफ डैश एक्स आ गया। अब हमें f dash of one by n square का समेशन पूछा है, तो x की जगह आप पुट कर दो वन बाई एन स्क्वायर, तो ये वन बाई एन स्क्वायर यहाँ रखेंगे, ऊपर चला जाएगा, तो इसका मतलब हम एन स्क्वायर प्लस वन का समेशन कर रहे हैं एन बराबर वन से लेकर ट्वेंटी तक। तो अब ये क्या बोल रहे थे सिलेबस के अंदर कि एन का, एन स्क्वायर का, एन क्यूब का समेशन नहीं आता। अरे भाई सीक्वेंस सीरीज में नहीं पूछेगा, किसी और चैप्टर में पूछ लेगा। तो ये इन पे विश्वास मत क्या करो, ये रिड्यूस सिलेबस और ये है ना, चैप्टर हटाए तो मानो, बाकी सब किसी काम की नहीं है चीजें। तो एन स्क्वायर का समेशन आ जाएगा, हमें फॉर्मूला पता है n, n plus one, two n plus one by six, और वन का समेशन बार बार करते हैं तो एन आता है, और एन की जगह लास्ट में ट्वेंटी रख देंगे।
तो फर्स्ट प्रिंसिपल से हो सकता था डिफरेंशिएबिलिटी का ये सवाल, है ना। 21 वापस डिफरेंशियल इक्वेशन है, तो जैसे वेक्टर्स के दो सवाल देखने को मिल रहे हैं, डिफरेंशियल इक्वेशन के दो सवाल हैं, बाइनोमियल के दो सवाल हैं, अभी वापस कॉम्प्लेक्स पे आगे आएंगे, कॉम्प्लेक्स के भी दो सवाल हैं। तो कुछ कुछ चैप्टर्स जो हैं उनको उन्होंने इस शिफ्ट में प्रेफरेंस दे रखी है, बट वो अपन पहले से नहीं पता कर सकते हैं ना। तो ये बड़ा ही सिंपल है, मतलब डिफरेंशियल के दोनों ही क्वेश्चन सिंपल वेरिएबल सेपरेशन वाले दिए। तो अब आप इसको सॉल्व कर सकते हो ना यार, कैसे करोगे, ए एक्स को उधर भेजोगे फिर एक्स नीचे ले आओगे, माइनस ए डी टी। अब आप इंटीग्रेट करके प्लस सी निकालने के लिए ये यूज कर सकते हो, या मैं कभी-कभी क्या करता हूँ, मैं प्लस सी नहीं चाहता तो मैं डेफिनेट इंटीग्रेशन कर लेता हूँ। तो ये एक्स ऑफ टी फंक्शन है, ठीक है, तो इनपुट आपका टी है और एक्स ऑफ टी मतलब आउटपुट एक्स है, तो ये थोड़ा केयरफुल रहना। टी बराबर जीरो पे एक्स की वैल्यू टू है, तो टी बराबर जीरो पे एक्स की वैल्यू टू है, तो मैं टू से एक्स इंटीग्रेट कर दूंगा और जीरो से टी इंटीग्रेट कर दूंगा। तो लेफ्ट साइड आ जाएगा L N x minus L N two, right side आ जाएगा माइनस का a t minus zero. L N हटाएंगे तो ई की पावर आएगा, फिर ये बन जाएगा एक्स बराबर टू ई की पावर माइनस ए टी, या एक्स ऑफ टी लिख दो इसको, टू ई की power minus A T. Same बेटा आप इसमें कर सकते हो, तो आप देखोगे वाई आ जाएगा ई की पावर माइनस बी टी और दोनों को बराबर करना है। तो मतलब बहुत बहुत बेसिक सवाल है, है ना, सिंपल, एकदम सिंपल। डिफरेंशियल किसी ने नहीं भी पढ़ा होगा उसने ये कर लिया होगा। तो ये आ जाएगा टू बराबर ई की power a minus b t. अब लॉग ले लोगे तो एल एन टू और ए माइनस बी नीचे चला जाएगा, टी की वैल्यू आ जाएगी। तो सिंपल सिंपल क्वेश्चंस हैं। I hope अगर जिनका पेपर था उन्होंने अच्छा किया हो। 23 भी सिंपल है, बट उन्होंने दो क्वेश्चन कंबाइन कर दिए तो ये लेंदी हो गया। तो पहले ऑर्थो सेंटर निकाला और फिर ऑर्थो सेंटर से डेफिनेट इंटीग्रेशन में किंग प्रॉपर्टी लगाई है। तो ये मैं एक बार एक रफ पेज पे सॉल्व करता हूँ। और मैंने पहले दिन से मैं बोल रहा हूँ कि स्ट्रेट लाइन में please special point, special point revise करना, सेंट्रोइड, ऑर्थो सेंटर, सर्कम सेंटर। अभी भी आगे जिनकी शिफ्ट्स आने वाली है प्लीज स्पेशल पॉइंट्स रिवाइज करके जाना। तो पहले बोला है एच ए कॉमा बी निकालो, जो कि one comma two, two comma three, three comma one का सरकम सेंटर है। तो अपन इसको निकालने की कोशिश कर सकते हैं। अब अपन ऑर्थो सेंटर कैसे निकालते हैं? ऑर्थो सेंटर होता है इंटरसेक्शन पॉइंट, जो सारे ऑल्टीट्यूड का इंटरसेक्शन होता है, यानी वन कॉमा टू है, एक टू कॉमा थ्री है और एक हमारे पास और कौन सा था, एक हमारे पास था थ्री कॉमा वन। तो वन कॉमा टू है, एक टू कॉमा थ्री है और एक अपने पास यहाँ पे थ्री कॉमा वन है। तो इसको अपन लिख लेते हैं थ्री कॉमा वन। अब अपन क्या करते हैं बेटा, पहले इसका इसमें ये ऑल्टीट्यूड लिख लेंगे, है ना, फिर एक मान लो ये लिख लेंगे, दोनों जहाँ मिलेंगे वो ऑर्थो सेंटर हो जाएगा ए कॉमा बी। तो इसके अंदर अपन क्या कर सकते हैं, जैसे एसी का स्लोप निकाल सकते हैं। तो अगर आप एसी का स्लोप निकालोगे तो ये आ जाएगा two minus one upon one minus three, जो कि माइनस हाफ है। तो इसके परपेंडिकुलर का स्लोप हो जाएगा टू और वो बी से पास करेगा तो इसकी इक्वेशन आ गई।
ठीक है, उसके बाद फिर आप क्या कर सकते हो, यहाँ पर लिख सकते हो। अब इधर ए बी का स्लोप निकालेंगे तो ये आएगा three minus two upon two minus one, ऐसा आ रहा है शायद। तो इसका स्लोप आई थिंक वन आ रहा है, तो परपेंडिकुलर का माइनस वन होगा और सी से पास करा देंगे। इन दोनों इक्वेशन को आप सॉल्व करेंगे और मुझे कमेंट में बताएंगे आपका ऑर्थो सेंटर क्या आ रहा है। कैलकुलेशन एक बार आप दोबारा करना। अब यहाँ पर एक बार जब ए से बी आ जाएगा उसके बाद इन्होंने पूछा है कि ये वाला इंटीग्रेशन बताओ। इन्होंने दो इंटीग्रेशन लिए हैं, एक इंटीग्रेशन है इनका I one जो कि है ए से बी एक्स साइन और four x minus x square के मैं फैक्टर कर देता हूँ तो ये आ जाएगा x into four minus x d x, और आई टू लिया बेटा बिना एक्स का ए से b sine of four x minus x square. अब मैं आपको एक ऑनेस्टली बात बताता हूँ, मान लो मेरे पास लेंदी सवाल करते करते टाइम नहीं बचा, मेरे पास दस मिनट है, आठ सवाल है मेरे पास ये है और मेरे को ये अप्रोच करना है। अगर मैं ये ऑब्जर्व कर पा रहा हूँ कि a plus b minus x king होती है, इधर एक्स इधर एक्स नहीं, तो किंग लगाकर ऐड करने पर ये एक्स कटना चाहिए, तभी मैं रिलेशन लिख पाऊंगा ना। I one by I two पूछा इन्होंने क्वेश्चन के अंदर, find the value of thirty six I one by I two, तो भाई क्यों पूछ रहा है, I one I to अलग से तो नहीं निकालना, मतलब एक्स जाना चाहिए, किंग से जाना चाहिए। किंग लगाएंगे तो एक्स की जगह a plus b minus x रख के ऐड करते हैं तो एक्स कटना चाहिए, पर ये चेंज नहीं होना चाहिए। तो बेटा ये चेंज कब नहीं होगा, जब ए प्लस बी किसके बराबर होगा, फोर। ये ए प्लस बी फोर आपके ऑर्थो सेंटर से भी आएगा और थोड़ा दिमाग लगा दिया होता उसी वक्त तो बिना ऑर्थो सेंटर निकाले, अगर टाइम कम है तो ऐसे तुक्के नहीं लगाएंगे, अगर टाइम कम है तो आप directly a plus b four मान के किंग लगा देते। तो यहाँ पर आप जब I one पे किंग लगाएंगे तो I one पे आप लिख पाएंगे इसके अंदर ए से बी, ए प्लस बी अपना फोर आएगा, ऑर्थो सेंटर से चेक करें तो ये बन जाएगा फोर माइनस एक्स, साइन के अंदर एक्स बन जाएगा फोर माइनस एक्स और फोर में से फोर माइनस एक्स हटाएंगे तो एक्स। अब आप इनको ऐड करें तो टू I one जो है इसमें से फोर बाहर आ जाएगा और ए से बी वापस वही बन जाएगा जो आई टू है। तो बड़ा ही सुंदर सा रिलेशन आ जाएगा कि यार ये जो अपना टू I one है ये फोर आई टू के बराबर है, तो I one बराबर आ जाएगा टू आई टू। फिर thirty six I one by I two का रेशियो निकालेंगे सेवेंटी टू आ जाएगा। तो लेंदी था नो डाउट, बट डिफिकल्ट नहीं था, इलेवन ट्वेल्थ का मिक्सचर था। ऐसे लेंदी क्वेश्चन आगे भी आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं बाकी की शिफ्ट्स के अंदर। Twenty fourth question continuity differentiability का था। इसमें पूछ रहा है कि ये जो है अपने पास इसके केस के अंदर ये यहाँ पर कैसा है, कंटिन्यूस है, तो मतलब three minus three, three plus सब पे वैल्यू बराबर होगी। तो थ्री पे बेटा वैल्यू पता है बी के बराबर, थ्री माइनस पे देखेंगे तो आप जैसे ये मॉड खोलना चाहते हैं तो इसका फैक्टराइजेशन है x minus three, x minus four. तो अगर आप यहाँ पे देखेंगे प्लस माइनस प्लस, तो थ्री से पहले ये पॉजिटिव है तो मॉड डायरेक्टली खुल जाएगा और ये कट जाएगा और वैल्यू आ जाएगी माइनस ए बाई बी, एक रिलेशन आ गया। अच्छा थ्री प्लस पे जाएंगे तो यहाँ पे थ्री प्लस एच रख देते हैं तो ये बन जाएगा टू के अंदर sine three plus h minus three और नीचे आ जाएगा three plus h, integer part of three plus h three होता है, तो ये sine h upon h one है तो ये टू बन जाएगा। तो यहाँ से बी बराबर टू आ जाएगा और ए की वैल्यू माइनस फोर, तो एक ही ऑर्डर्ड पेयर मिल रहा है a to b minus four.
तो बड़ा ही सिंपल क्वेश्चन था, continuity and differentiability class twelfth। तो एलसीडी से आप देख सकते हो, मतलब सवाल आते हैं और आगे भी आएंगे, तो बी प्रिपेयर्ड। <clears throat> ओके, तो मैंने अभी भी थोड़ी देर पहले पीवाईक्यू की बात करी, फिर से बात कर रहा हूँ बेटा, ये एडवांस के अंदर आ चुका है डेटा चेंज होके, उसी को मेंस के अंदर रिसाइकल करके दे दिया। क्या बोल रहे हैं क्वेश्चन समझो। तो मैट्रिक्स डिटर्मिनेंट का है, दो सवाल आते हैं, आ गए हैं। वेक्टर थ्री डी के तीन सवाल आते हैं, अभी आगे देखेंगे, आ गए हैं। बाइनोमियल के एक से दो सवाल आते हैं, दो आ गए हैं तो पी एंड सी का एक गायब कर दिया है। क्वाड्रेटिक सीक्वेंस के आते हैं इलेवन से, तो थोड़ा प्रेडिक्टेबल है। स्टैट्स का आता था, स्टैट्स का आया है। रीजनिंग हटा दिया तो रिलेशंस का आया। तो अब आप खुद देख सकते हो यार क्या आने वाला है, तो बहुत अच्छा कर सकते हो आप मैथ्स के पेपर के अंदर, है ना। तो यहाँ पर क्या है, ये बी मैट्रिक्स है थ्री क्रॉस थ्री, पर उसके अंदर तीन कॉलम वेक्टर हैं, B one B two B three. तो ए जब बी वन से मल्टीप्लाई होता है तो ये मिलता है, बी टू से होता है तब ये मिलता है, और बी थ्री से होता है तो ये मिलता है। तो अलग अलग क्यों कर रहे हो भाई मेरे, ए इंटू बी कर दो ना, बी के अंदर B one B two B three है। तो जब आप इस ए मैट्रिक्स को, जो कि अपन को ऑलरेडी दे रखी है क्वेश्चन में, इसको जब अपन बी से इसके केस के अंदर मल्टीप्लाई करेंगे तो ये तीनों कॉलम को कंबाइन कर दो, क्या आ जाएगा one two three zero zero two zero one one. अब आप बी मैट्रिक्स ही निकाल लो, तो आप बी के डायगोनल एलिमेंट्स का सम, उसका डिटर्मिनेंट कुछ भी निकाल सकते हो। तो बी क्या आ जाएगा, लेफ्ट साइड ए इनवर्स से मल्टीप्लाई कर दो, ये हो जाएगा A inverse into one two three zero zero two zero one one. तीनों कॉलम कंबाइन करके एक ही मैट्रिक्स बना दी। तो अब आप ए से ए इनवर्स निकालो, एडजॉइंट है अपॉन डिटर्मिनेंट है, इससे मल्टीप्लाई कर दो, आपकी बी मैट्रिक्स आ गई। तो ये भी एडवांस में इस टाइप का आ चुका था, तो डायरेक्ट आया था। अगर आपने पीवाईक्यू लगाए तो ये आपके लिए पीस ऑफ केक था। पीस ऑफ केक तो नहीं यार, सॉल्व तो करना पड़ेगा। 26 के अंदर भी क्या किया है ये, मतलब, मतलब पता नहीं क्यों ऐसा पैटर्न देख रहा हूँ मैं, मेमोरी बेस्ड है, पता नहीं एग्जैक्ट क्वेश्चन क्या है, बट बहुत सारे क्वेश्चन ऐसे देख रहा हूँ जिसपे दो दो क्वेश्चंस को कंबाइन कर रहे हैं, क्योंकि क्वेश्चन टफ नहीं है पर टाइम कैसे बर्बाद करें बच्चों का। और ये क्वेश्चन भी ऑलरेडी कई सारे बच्चों की ट्रिग्नो की शीट में आपको दिख जाएगा। और ये वाला क्वेश्चन लास्ट ईयर पीवाईक्यूज के अंदर जेई 2023 मेंस में आया था। डेटा मेरे को कंफर्म नहीं हूँ एग्जैक्ट सेम था या नहीं, 99% में श्योर हूँ सेम था। तो इधर कॉस टू एक्स को क्या करोगे बेटा, one minus two sine square x लिख दोगे, माइनस के अंदर ए साइन एक्स है और साथ में टू ए माइनस सेवन है। तो अपन क्या करते हैं, सबको एक तरफ ले आते हैं लेफ्ट साइड, तो उधर ले जाते हैं, तो उधर जाएंगे ए कॉमन ले लेंगे साइन एक्स प्लस टू, और उधर जाएंगे तो two sine square x minus eight आएगा, टू कॉमन लोगे तो sine square x minus four का फैक्टराइजेशन हो जाएगा कुछ ऐसा। तो अब यहाँ पे देखो यार साइन एक्स प्लस टू तो जीरो हो नहीं सकता क्योंकि साइन एक्स माइनस वन से वन है, तो ये चला जाएगा। ए की वैल्यू यहाँ से आ जाएगी four minus two sine x, और उसका सॉल्यूशन कब आएगा, जब इसकी रेंज के अंदर ए होगा। इसकी रेंज क्या होगी, टू साइन एक्स माइनस का जो है वो माइनस टू से टू होगा, उसमें फोर ऐड कर दिया, माइनस टू से टू में फोर ऐड करोगे तो क्या आएगा, माइनस टू प्लस फोर और टू प्लस फोर, तो ये हो गया आपका पी और क्यू। तो पी इंटू क्यू यहाँ से आएगा। अब आर निकालने के लिए अलग से सॉल्व करवा रहे हैं। अब ये कितना आसान क्वेश्चन है यार, टेन एटी वन क्या होता है आपका, कॉट नाइन, और टेन सिक्सटी थ्री क्या होता है आपका? कॉट ट्वेंटी सेवन तो ये tan theta plus cot theta ही तो है। Tan theta plus cot theta कैसे सॉल्व करते हैं? आप टेन नाइन को लिख दोगे sine nine by cos nine, cot nine को लिख दोगे cos nine by sine nine. इसी तरह टेन ट्वेंटी सेवन को लिख दोगे आप sine twenty seven by cos twenty seven और कॉट ट्वेंटी सेवन को लिख दोगे cos twenty seven by sine twenty seven. अब अगर आप एलसीएम लो तो sine square theta cos square theta one बन रहा है यहाँ पे, तो ऊपर दोनों में वन आ जाएगा, नीचे sine nine into cos nine आ रहा है एक में। दूसरे वाले के अंदर अगर आप देखोगे तो sine twenty seven cos twenty seven आ रहा है। अब अगर टू से मल्टीप्लाई डिवाइड कर दें बेटा तो two sine theta cos theta होता है ना साइन टू थीटा, तो एक साइन एटीन बन जाएगा और एक साइन फिफ्टी फोर। साइन फिफ्टी फोर को अपन कॉस थर्टी सिक्स भी लिख सकते हैं। साइन एटीन डिग्री आपको पता है root five minus one by four और cos thirty six degree root five plus one by four. इसके आगे आप चाहे तो रैशनलाइज करके ऐड करो, चाहे एलसीएम लेके ऐड करो। तो सिंपल सा सवाल था, मतलब बिल्कुल ट्रिग्नोमेट्री वाला पार्ट था अपना, और एक दू, दूसरा भी ट्रिग्नो था, दोनों को कंबाइन करके एक बना दिया। तो इलेवन से देखो ट्रिग्नो का भी अलग से क्वेश्चन आ गया। हाँ, पी एंड सी जरूर मेरे को दिखा नहीं मेमोरी बेस में, क्या पता एक्चुअल हो। ये ट्वेंटी सिक्स से तीन और है, थर्टीएथ क्वेश्चन मुझे नहीं मिल पाया, वो भी मैं आपको बता देता हूँ अलग अलग पीडीएफ में। जैसे ये <clears throat> एक और पीडीएफ में था। अब ये कितना आसान है, मतलब ये क्वाड्रेटिक का अपना है ना, क्वाड्रेटिक का स्टैंड अलोन सवाल। अब मतलब मेरे को तो हँसी आ रही है पढ़ के, क्या पता आपको भी आ रही होगी। ये बोल रहा है इसका रूट है फोर, तो फोर पुट कर दो भाई, क्या कर रहे हो, पी की वैल्यू आ गई, फोर पुट कर दिया, पी आ गया ट्वेंटी वन बाय फोर। और बोल रहा है कि इस वाले के इक्वल रूट्स हैं। इक्वल रूट कब होते हैं, जब डी बराबर जीरो होता है। तो डी बराबर जीरो कर देंगे तो पी पुट करूँगा तो क्यू आ जाएगा, और क्यू पूछ लिया है। अब एक्चुअली अगर ये क्वेश्चन है तो मतलब इसमें तो कुछ करने का काम ही नहीं था, है ना। ये क्वेश्चन मेंस के लायक तो है ही नहीं। ट्वेंटी टू यहाँ पर अगर आप देखोगे तो ये शॉर्टेस्ट डिस्टेंस, अब शॉर्टेस्ट डिस्टेंस पे भी वीडियो बनाया था अभी दो तीन दिन पहले, और इतना बोला था आपको बीस सवाल, बीस सवाल आ चुके हैं shortest distance between skew lines. तो दो स्क्यू लाइंस देके शॉर्टेस्ट डिस्टेंस पूछ लिया। बस यहाँ एक चीज का ध्यान रखना था, ये जो two x minus one by five है इसको एक्स माइनस हाफ ऊपर नीचे हाफ से मल्टीप्लाई करना था, ऊपर वन होना चाहिए। तो अब आपके पास यहाँ पे ए वन वेक्टर आ जाता one minus one one, B one vector आ जाता है two i cap four j cap three k cap, A two vector आ जाता half comma two comma zero, और बी टू आ जाता फाइव बाई टू। ये गलती कर दी अगर तो आंसर गलत आएगा, फाइव नहीं five by two, three j six k. और स्क्यू लाइंस के बीच में क्या फॉर्मूला बताया था आपको, ट्वेल्थ के अंदर है ये अपने पास, थ्री डी के अंदर, तो दो वेक्टर एक थ्री डी का सवाल आ गया। एक ही थ्री डी का क्यों है, क्योंकि प्लेन्स हटा दिया, तो कुछ चीज हटी हुई है तो उसका फायदा भी मिला है। तो A one minus A two है ना, डॉट के अंदर आता है B one cross B two, इसका मॉड ले लेंगे अपन, और नीचे अपने पास आता है B one cross B two का मॉड। तो मैं चाहता हूं कि आप सॉल्व करके मुझे बताएं कमेंट में कि आपका आंसर आ रहा है या नहीं आ रहा है। और एक और क्वेश्चन था हमारे पास, ये वाला, ये कॉम्प्लेक्स का है, कॉम्प्लेक्स का एक ऑलरेडी था, एक और आ गया। अब ये भी बड़ा ही सिंपल है यार, देखो alpha is a root of this, तो इसके रूट तो पता है ना यार, ओमेगा ओमेगा स्क्वायर होते हैं। मान लो अभी के लिए ओमेगा ले लो, तो वन प्लस अल्फा की पावर सेवन ये आ रहा है A plus B alpha plus C alpha square. अब वन प्लस ओमेगा क्या होता है बेटा, माइनस ओमेगा स्क्वायर, क्योंकि वन ओमेगा ओमेगा स्क्वायर का सम जीरो आता है और इसकी पावर सेवन लेंगे तो ये बन जाएगा माइनस ओमेगा की पावर फोर्टीन। ओमेगा की पावर फोर्टीन, फोर्टीन को थ्री से डिवाइड करो रिमाइंडर टू आता है, तो ये माइनस का ओमेगा स्क्वायर। अब ओमेगा स्क्वायर उधर भेज देता हूँ बेटा, तो जीरो बराबर क्या आ जाएगा, A B omega C plus one omega square. अब हमें पता है वन ओमेगा ओमेगा स्क्वायर का सम जीरो है, two two omega two omega square का भी सम जीरो है, three three omega three omega square का सम भी जीरो है, मतलब A B C plus one तीनों बराबर कर देंगे, ए बराबर बी बराबर सी प्लस वन, ये उसका ऑप्शन है जो इसको सेटिस्फाई कर रहा है, थ्री थ्री टू, और भी हो सकते हैं four four three five five four. ये अपने ट्वेंटी नाइन क्वेश्चंस थे। आई होप आपको कुछ सीखने को मिला हो। इलेवेंथ वाले बच्चे देख रहे हैं तो वो इलेवेंथ के टॉपिक्स इससे रिवाइज कर सकते हैं, ट्वेल्थ में किसी की शिफ्ट ले बाद में वो देख रहे हैं तो आई होप कुछ डिफरेंट क्वेश्चंस मिले हों। जल्दी मिलेंगे बेटा बाकी की शिफ्ट्स के एनालिसिस के साथ, तो तब तक पढ़ाई करते हैं और कल जिनका jee mains है उनको all the best. Thank you for watching the video. Channel जरूर सब्सक्राइब करें और लाइक कर सकते हो, शेयर कर सकते हो आपके फ्रेंड्स के साथ वीडियो। Thank you everyone.